नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो रोज़ सुबह अगर आप नाश्ते में वही रोटी सब्जी खा के बोर हो गए हो तो आज मैं आपके लिए एक बिल्कुल अलग तरीके का बिल्कुल नया ऐसा टेस्टी नाश्ता लेके आई हूँ, जो खाने के बाद आप सब नाश्ते भूल जाने वाले हो। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ दो बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। तो सबसे पहले अभी हमें इन आलूओं के सारे छिलके निकालने हैं। तो यहाँ मैंने दोनों आलू के छिलके निकाल दिए हैं। फिर अभी हमें इन आलूओं को कद्दूकस कर लेना है। तो चाहो तो इन आलूओं को आप स्मैश भी कर सकते हो और आप यहाँ कच्चे आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो उसे भी आपको कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ मैंने दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। फिर हमें इसमें बाकी के साहित्य डालने हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालनी है। फिर इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें दो कप गेहूं का आटा डालना है। तो आप यहाँ गेहूं आटे की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसमें एक कप चावल का आटा डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच बारीक कट किया हुआ कड़ी पत्ता डालना है। तो मैंने यहाँ कड़ी पत्ता को एकदम बारीक चॉप किया है। फिर आखिर में अभी हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई धनिया डालनी है। और अभी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो इस आटे को और आलू को हमें हाथ से अच्छी तरह से स्मैश कर लेना है। फिर हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और इस आटे को अभी गूंद लेना है।
तो ये गुंदा हुआ आटा हाथ पे ना चिपके तो इसके लिए हमें इसमें एक चम्मच तेल डालना है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर आटा गूंदने के बाद अभी हमें इस आटे को 10 मिनट तक के लिए ऐसे ही भीगने के लिए रख देना है। तो अभी यहाँ 10 मिनट हो चुके हैं और ये आटा भी अच्छी तरह से भीग चुका है। फिर हमें इस आटे के अभी गोले बनाने हैं। तो यहाँ मैंने इस साइज़ में इसके गोले बनाए हैं। तो हमें सारे आटे के गोले बना लेने हैं। तो यहाँ मैंने सारे आटे के गोले बना लिए हैं। फिर हमें इन गोलों को तेल लगाना है और इन्हें हमें बेलना है। तो अभी हमें इन गोलों के पूरियाँ बेलनी है। तो इस तरह से अभी हमें इन गोलों को बेल लेना है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। फिर तेल गर्म होने के बाद अभी हमें इसमें पूरियाँ डालनी है और इन्हें हमें फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ खमंग और टेस्टी ऐसी आलू पूरी बनके तैयार हो चुकी है। तो आप इस तरह से ये आलू की पूरियाँ बना के गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। नहीं तो आप इन्हें किसी भी सब्जी या ग्रेवी के साथ खाने में बना के भी गर्मा गर्म सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.